Hello everyone, welcome back to my channel So दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लाई हूँ Another Online Earning Application Now आज इस application पे आप earning कर सकते हैं वो एक form filling work आप क्या सकते हो यहाँ पर As a आपको review लिखना होगा मतलब काफी सारे यहाँ पर आपको application मिल जाते हैं जो कि आपने अपने life में use किये होंगे या day to day life में use करते होंगे तो बहुत सारे ऐसे application होते हैं जिसमें हमारा own एक review होता है कि यहाँ पर यह part मुझे इसका बिलकुल भी अच्छारी लगता है या pros and cons आप जानते होंगे benefit, disadvantages, advantages advantages, ऐसे बहुत सारे application पर हमें लगते हैं उसका यहाँ पर आपको review लिखना है यह review आप you know star rating के इसरूर दे सकते हैं वहाँ पर आप लिख कर दे सकते हैं और काफी सारे अलग-अलग method मिल जाते हैं यह reviews देने के आप earning करने वाले हैं and per review के up to 10 dollar आप earning करेंगे यह review दे के आप earning कर सकते हैं so make sure करें वीडियो को बिना skip के आइं तक देखना है अगर आपने वीडियो हल्पूल होती है ऐसी और डिली जोब अबडीक्स यह दिली अर्निंग करना चाहते हैं तो चालों को सब्सक्राइब करके जरूर से रख ले काफी बार काइन मास्टर लोग यूज करते हैं अडिटी के अप्लिकेशन है इसी तरी किसा से काफी सारे अप्लिकेशन होते हैं जिसे हम यूज करते हैं और काफी सारे ऐसे भी अप्लिकेशन होते हैं जिसके बारे में हमें पता ही नहीं होता है तो यहाँ पर यह जो कि वेबसाइट है, यहाँ पर आपको proper review देना है application का, जिसे कि for example Microsoft ले लेते हैं, वोग तो आपने काफी लोगों ने use किया होगा, या word बोल सकते हैं, या Gmail account आप बोल सकते हो, ये काफी लोगों ने use किया है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कि star rating देन होगी, इसी के साथ यहाँ पर आपको एक section दिया जाएगा, जहाँ पर आपको आपका review लिखना है, अपना opinion लिखना है, कि क्या आपको इस application में changes, ये अपडेटेशन चाहिए, फिर एक और section यहाँ पर आपको दिखेगा, जहाँ पर आपको लिखना होगा, इसके disadvantages आपको क् एक आपको 3-page का जो की है, फॉर्म मिलता है, जिसे आपको proper fill-up करना होता है, जो इससे इनको benefit क्या मिलती है, क्यों ही आपको पैसे पे कर रहे हैं, ये simple task complete करने के, देखिए, जैसे कि आप जानते हैं, ये सारे application होते हैं, इसमें क्यों कुछ नए-ने updates आते रहते हैं, और य ये ही आपके review की through, ये सारे applications के जो की है, वो change कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर आपसे review ली जाती है, तो आपको जो भी review लगता है, आप यहाँ पर दे सकते हैं, और एक genuine review आप कैसे देंगे, मतलब हर एक section को आप सोच समझ के fill-up करना है आपको, वो कैसे करना है, वही इस video म मैंने आपको explain किया है, वीडियो थोड़ी से लंब ही है, बट आपको make sure करना है कि कोई भी part को बिना skip किया हैं तक देखना है, क्योंकि अगर आप एक भी step miss करोगे, तो आपको उस जगे पे क्या fill-up करना है, वो आपको समझ नहीं आएगा, और अगर आप you know, सभी को को नाम है captera.com, यहाँ पर आप जो की है work करने वाले हैं, 100% legit है, इसका review भी मैं आपको check कर आवा देती हूं, तो जैसे कि यहाँ पर हम लिखते हैं, Captera, यहाँ पर देखिए reviews आ गया है, Google पे आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं, 100% legit है, star rating की बात करें तो आप देख सकते ह है, 0.2 star की rating दी गई है, और इसके बारे में reviews भी पढ़ना चाहो, तो भी आप किसी भी platform पे जाकर इसके बारे में reviews पढ़ सकते हो, यहाँ पर सबसे पहले आपको registration करना होगा, registration करने के लिए यहाँ पर आपको sign up पे click करना है, तो चली अब बात करते हैं, यहाँ पर आपको 3 steps मिल जाते हैं, सबसे पहले आप Google से कर सकते हो, सेकेंड यहाँ पर आप Facebook से कर सकते हो, और थर्ड चीज यहाँ पर आपको LinkedIn से करने के लिए कहा गया है, यहाँ पर मैं आपको जो step बता रही हूँ, वो LinkedIn के थ्रू बता रही हूँ, क्योंकि इससे आपको 3 benefits मिलने वाले है, 1st benefit यहाँ पर क्या होगा, कि अगर आप काफी सारे मेरी वीडियो देखते हो, यह डिली बेसिस में मेरे regular वीवर्स हो, तो आप जानते हो, कि ऐसे काफी सारे प्रोफाइल से, यहाँ जॉब रोल होते हैं, जहाँ पर apply करने के लिए आपको कहा जाता है, कि apply through LinkedIn profile, I am sure आपने यह जो की option को देखा होगा, और आप इसको neglect कर देता है, या apply नहीं कर सते है, या कई बार आप उसे leave कर देते है, यहाँ पर सबसे पहले आपको benefit मिलेगा, कि आप कोई भी LinkedIn profile पे कोई और job role के लिए apply करोगे, तो यह profile आपको वहाँ पर भी help करने वाली है, second, यहाँ पर आप application है, इनको यह आपका profile review करने के लिए भी काफी सदा help मिलता है, मतलब जो आपने यहाँ पर review लिखा है, वो एक genuine person की थू लिखा गया है, यह उनको tracking मिलती है, तो यह दो जो की benefits मिल जाते हैं, and lastly, यहाँ पर यह होता है, कि LinkedIn profile once आपकी बन जाती है, तो आप किसी भी अपने resume करते हैं, इसलिए मैं आपको यह LinkedIn profile बना कर बता रही हूँ, कि कैसे बनाना है, आप चाहो तो बना सकते हो, या फिर आप चाहो तो directly Google से भी login कर सकते हो, तो चलिए स्टार्ट करते है LinkedIn profile बनाना, जिसमें uppercase, lowercase, number, symbol, सारे चीज़े add करते हो है, आपको अपना एक password set करना है, उसके बाद agree and continue पे click कर लेना है, जैसे आप इस पे click करेंगे, तो यहाँ पर first name एंटर करना है आपका, and last name यहाँ पर आपको enter कर लेना है, उसके बाद करेंगे आप continue, then यह इस तरह की से process होने लगेगा security verification के लिए and then verification complete हो चुका है, अब आपको एक puzzle दी जाएगी, जो आपको solve करनी हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यह जो की puzzle आपको दी गई है, let's do quick security check, pick the image that is correct way up, तो जो की correct है, वो आपको choose करना है, तो यह देखे, यह correct है, बाकी यह सब right, left, up, down है, तो यह correct image है, इसे choose करना है and then आपको करना है next में click, now यहाँ पर आजाता है welcome श्रदा, जो की मेरा नाम है and यहाँ पर आगया है country, आपको यहाँ पर कौन से country से आप रहते हैं, वो आपको यहाँ पर select कर लेना है, at the same time accordingly आपको city and district भी select कर लेना है, यहाँ पर drop down में आपको काफी सारे options दिखेंगे, तो उन में से आप choose भी कर सकते हो, then आपको click करना है next पर, then आप यहाँ पर से देख सकते हो most recent job title, your profile helps you discover new people and opportunity, तो अगर आप एक student है, तो आप वो put कर सकते हैं, वो add करते ही, यहाँ पर देखे, मैंने data entry specialist for example add कर दिया है and यहाँ पर employment type आप कैसा चाहते हो, part time, full time, contract basis, जैसे भी आप work करना चाहते हो, आप यहाँ पर choose कर सकते हो, और यहाँ पर मैंने लिखा है most recent company, तो grace with me, जो की मेरा channel का नाम है, यहाँ फिर आप इसे skip कर सकते हो, अगर आप एक student हो, fresher, आपने कभी भी work नहीं किया है, यहाँ पर आपको continue करना है, इसकी बाद confirm your email ID, भी जो मैंने यहाँ पर मेरे email ID एंटर किया है, इसी पर एक verification code आया होगा, वो code यहाँ पर आपको enter करना है, and then agree and confirm कर देना है, तो yes, यहाँ पर आप देखेंगे, LinkedIn message आया हुआ है, श्रद्दा your pin is, और यहाँ पर दिया है, तो यहाँ पर एंटर करना है, चलिए इसे open करते ह यहाँ पर आप देखिए, thank you for signing up, और यह जो की है, code है मेरा, इसे करना है, यहाँ पर confirm यह email पर click, तो यहाँ पर यह code जो की automatically enter हो गया है, and now मैं करूंगे इसे agree and confirm, code enter करने के बाद, next question यह आ जाता है, are you looking for a job, यह पर आपको तीन option दिये गए, सबसे पहले देखिए, अगर आपको job की बहुत ज़दा need है, और recent कोई भी job हो तो वो आप कर सकते हैं, तो आपको first option चूज करना है, जिसका मतलब है yes, I am actively looking for a new job, second चीज देखिए, इसमें लिखा है कि not really, मतलब ज़ादा जरूरत नहीं है, बट अगर अच्छा पॉच्छिर्टी होगा, तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं, तो आपको यहाँ बर second option पर click करना है, और third option दिया गया है, I am not interested in any job, आप सिर्फ अगर ये profile, ये LinkedIn website को explore करने आए हैं, तो यहाँ पर आपको third option पर click कर लेना है, तो जो भी होगा आप ये click कर सकते हैं, then आपको कर लेना है next पर click, उसकी पाद job title आपको select कर ल specialist, KYC analyst, customer support specialist, account manager, ये title मैंने यहाँ पर add कर लिया है, job location मैंने यहाँ पर Mumbai महाराश्रा रखा है, I am open to work करके next पर click करेंगे, उसकी बाद आजाता है, get notified when new jobs are posted, तो ये दुनों को आपको on कर लेना है, क्योंकि जबी भी आपके related, आपके profile is related और आपके location में, job यहाँ पर इस profile प जाया करेंगी, ये on करके आपको कर लेना है, next पर click, let's recruiter know you are open to new jobs, तो यहाँ पर इसे भी on कर लेना है, मतलब share करना है अपनी profile को, उसके बाद अगीन आप करेंगे इसे next पर click, now देखिए आपका finally जो की है, page बन चुका है, LinkedIn profile का, यहाँ पर आप देखिए next, connect with the people you know, तो य यहाँ पर आप form filling करके तो earning करने ही वाले, बट इसके साथ आपको एक और benefit मिल गया, जो यह है LinkedIn profile बनाने का, जैसे आपका LinkedIn profile बन जाए, उसके बाद आपको करना होगा, login पे click, तो यहाँ पर मैं इसे भी back कर लेती हूँ, और login कर लेते हैं, तो जो अभी हमने email ID और password set किया है उसी के through आप यहाँ पर login करेंगे, तो देखें, यहाँ पर LinkedIn का option शो हो रहा है, और यहाँ पर आपको click करना है, यह हो गया email ID और यहाँ पर password पे click करेंगे, तो password मैं यहाँ पर enter कर देती हूँ, यहाँ पर मैंने password enter कर दिया है, अब हम करेंगे से sign in पे click, तो इसी तरीके से आप भी यहाँ पर sign in कर सकते हैं अपने LinkedIn प्रोफाल के through, या फिर आप जैसे भी email ID और जैसे भी आपके लिए comfortable होगा, उसके through भी आप कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम जो की होके हैं login, इस तरीके से है simple process यहाँ पर registration करने का, अब देखें, यहाँ पर आपको कुछ चीजे और details fill up करनी है, जो की आप dashboard में देख रहे हैं, यहाँ पर आप अपना profile picture add कर सकते हैं, इसकी बाद invite teammates अगर आपके पास है, तो आप उन्हें भी invite कर सकते हो, या फिर आप skip कर सकते हो, और यहाँ पर देखें 3-8, यहाँ पर आपको यह पूरा 8 complete करना है, जिसमें आपका first name, यह आप अपना profile picture और यह details fill up करिए, जो जो important steps है, मैं वही आपको इस video में बता रही हूँ, ताकि आपका time waste ना हो, और आप easily यह सारे चीज़ों को कर पाए, ठीक है, तो यहाँ पर आप company size select कर सकते हैं, तो 1, 2, 2, 9, तो अगर आप single person है, तो 1 भी select कर सकते हैं, और यह बात को ध option पर, यहाँ पर चाहिए, अप start होता है हमारा काम, जिसके लिए मैंने ये video बनाया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको कितने सारे अलग-अलग जो की है, software's मिल जा रहे हैं, applications मिल जा रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था, देखी, Google Drive, आपने most लिए आपने स देख रहे होंगे, पहले मैं recommend करूंगी आपको कि इन में से जो भी application को आपने use किया है, और इसके पारे में आपको थोड़ा बहुत knowledge है, सबसे पहले आपको pick करना है वही application, तो यहाँ पर मैं आपको scroll down करके दिखा रही हूँ, और भी कुछ, यहाँ पर मैं application आपको दिखा आती हूँ, यहाँ पर जो आपको format दिख रहा है यह जो की writer review for Microsoft 365, इसी तरीके से यहाँ पर जितने भी application होंगे, जैसे कि आप देख सकते हो, Google Drive, Google Workpress, Workspace, जितने भी application के लिए आप लिखोगे, सबका जो की interface यही रहेगा, और यहाँ पर जो examples में आपको tips and tricks share करूंगी, यही आपको सारे application के लिए use करना है, और total यहाँ पर दिखी 3 pages होंगे, जिसे आपको complete करके proper एक feedback इने देना है, तो चलिए start करते हैं first से, यहाँ पर आप देख सकते है, Microsoft 365 लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको first name enter करना है, यहाँ पर हमें last name enter करना है, हमारा असी की साथ email id enter करना है and job title यहाँ पर आपको select करना है, तो again मैं remind करा दू, जो आपने starting में job title लिखा था, वही आपको यहाँ पर enter कर देना है, तो जैसे की मैंने data entry लिखा था, data entry specialist, तो इस तरीके से मैं enter कर दूँगी, organization name मैंने यहाँ पर grace with me लिखा था, अगर आपका कुछ भी नहीं है, तो आप आपको select करना है, यहाँ पर आपको बहुत सारे options दिखाये जाएंगे, तो accordingly आप कोई भी एक select कर सकते हो, तो मैं यहाँ पर जैसे की internet या इस तरीके से select कर लेती हूँ, यहाँ पर company size आपको select करना है, तो me, myself आप कर सकते हो, employees है आपके यहाँ पर तो वो आप select कर सकते हो, 11 to 50, तो यहाँ पर मैं myself only select कर ले रही हूँ, how long have you used this software, मतलब इस software को आपने कप से use किया है, कितना time, तो free trial less than 6 months, एक साल 6 मेना, जो भी use किया है, आप यहाँ पर कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर करती हूँ, less than 6 months, उसकी बाद आ जाता है, in what capacity do you use Microsoft 365, ठीक है, तो यहाँ पर आप को select करना है option, जैसे कि आपने document management के लिए किया है, या email management के लिए, या spreadsheet के लिए, तो मैंने रेखी, ये spreadsheet के लिए कई बार use किया है, या फिर online meeting भी आप यहाँ पर select कर सकते हो, तो जो भी एक option हो, आप select कर सकते हो, या एक से जाधा भी करना चाहो, तो वो भी आप यहाँ पर select कर सकते हैं How frequently do you use this software? Select an option, बतर डेली बेसेश में आप यूज करते हैं इस software को weekly या monthly, तो यहाँ पर मैं weekly डाल देती हूँ उसके बाद what is your role in using this software तो I am a user, I am an administrator तो यहाँ पर आपको I am a user पर ही select कर लेना है, administrator या purchase यह सारे details आड नहीं करने है, यह सारे details आड करने के बाद यहाँ पर आपको करना है next पे click नाव आजाता है हमारा second option second option में आप देख सकते हैं यहाँ पर सिर्फ आपको star rating देनी है देखी कितना easy है चुकि यह review लिखना यहाँ पर आपको star rating ही देनी है तो यहाँ पर overall quality आपको Microsoft की quality कैसे लगती है तो आपको जादा low भी नहीं रखना है और जादा high भी नहीं रखना है इस बात का आपको जादा ध्यान रखे कि यहाँ पर जितने भी application के आप review देंगे तो वो आप यह नहीं के genuine लगे मतलब एक या दो star rating ना दे इस of use तो yes यहाँ पर 4 star rating features and functionality इसको मैं 5 star दोंगी customer support को मैं 4 star rating दोंगी value of for money तो यहाँ पर मैं इसे 5 और यहाँ पर मैं इसे दे देती हूँ 3 star तो इस तरीके से जोकी है मैंने इसे star rating दिया है अगर आपको फिर भी कोई doubt लगे कि कितना देना चाहिए या समझ में ना है तो आप इसका review जोकी है Google पे से भी पढ़ सकते हो और accordingly यहाँ पर आप रेटिंग्स दे सकते हो उसकी बाद आ जाता है features name तो feature name देखें से your data storage तो yes यह जोकी है बहुत ही अच्छा है इसका and then आ जाता है document storage तो वो थोड़ा सा कम है इस application का जैसे की मैंने यूज किया है इसकी बात file sharing तो यहाँ पर मैं पहले से फटा-फट से complete कर लेती हूं email management फोर स्टार की रेटिंग search and filter तो yes यहाँ पर offline access तो फोर स्टार document and generation में 3 स्टार collaborating collaboration tools तो 5 स्टार तो इस तरीके से मैंने इसे स्टार रेटिंग दे दिया है तो आप भी accordingly जिस भी application पे आप work करेंगे या जिस भी application पे आप review देंगे इस तरीके से आप दे दीजे now देखिए how does the pricing for Microsoft 365 compare to similar product तो यहाँ पर देखिए pricing तो इसकी थोड़ी से you know expensive inexpensive है बट मैं इसे mid-air दे देती हूँ और इसे के साथ यहाँ पर आप देख सकते हो यह optional है आप इसे skip भी कर सकते हो कोई ज़रूरी नहीं है इसका जोकी यह answer देना बट मुझे इसकी बारे में पता है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से चूज कर लेती हूँ उसकी बात देखिए how likely is it that you would recommend Microsoft to your friend और कलिक तो यहाँ पर मैं इसे 7 स्टार की रेटिंग देना चाहूंगी कि मैं yes इसे recommend करूंगी अपने friends या colleague के साथ तो इस तरीके से हो जाता है हमारा second step भी complete देखिए कितना easy process है मैं आपको बता रही हूँ इसलिए time लग रहा है बट अगर आप कोई भी application पर करेंगे तो एक review लिखने के लिए 3-5 minutes से लगेगा यह complete करने में अब आ जाता है हमारे next page पे final page दो की है third page इस तरीके से complete करना है अब यह थोड़ा सा आपको जो कि यह difficult लगेगा कि यह कैसे complete करें क्योंकि यहाँ पर आपको properly type करना है इस application के बारे में ठीक है चले कोई बात नहीं मैं आपको help करती हूँ तो पहला question आ गया है आपको title देना है तो क्या आप title देंगे तो for example मैं आपको उता देती हूँ तो मैं यहाँ पर कर रहे हूँ review तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ review of Microsoft 365 365 तो यह मैंने लिख लिया है कि मैं review कर रहे हूँ review of Microsoft 365 as a title ठीक है उसकी बात आजाता है pros and cons नो सबसे पहले यह important है कि आप इ pros मतलब एकदम easy word में मैं आपको बताऊं तो advantages क्या अच्छी बात है इस application का और cons मतलब disadvantages या क्या चीजे जो आपको लगती है कि यह ऐसा नहीं होना चाहिए या फिर आपको लगता है कि यह थोड़ा सा इसमें difficult हो रहा है इस तरीकी से आप benefit advantage आप क्या सकते हैं और यह cons में आ advantage या जो कि आपको problems होती है इस application रिटेट वो आप यहाँ पर अपना review लिख सकते हैं तो बहुत ही simple है यह भी करना क्या करना है आपको सबसे पहले google पर चले जाना है यहाँ पर जाके आपको type करना है Microsoft 365 pros and cons देखिए यह option आ गया है इस पर आपको click कर देना है now आपको काफी जरा ऐसे website मिलेंगे जहाँ पर इसकी pros and cons लिखे दिख जाएंगे तो यहाँ पर मैं कोई एक application ले ले लेती हूँ जैसी कि trust radius ले लेते हम इस पे click करते हैं कोई भी एक आप website पे जा सकते हैं जहाँ पर आपको इस application के बारे में pros and cons मिल जाएंगे तो इस पर मैंने click कर लिया ह website पे Microsoft का proper review आपको दिखा गया है यहाँ पर देखी overview आप देख सकते हो इससे scroll down करोगे नीचे तो यहाँ पर आपको इसकी pros and cons भी मिल जाएंगे तो थोड़ा सा scroll करते है and pros and cons तो देखी यहाँ पर आप देख सकते हो pros and cons आपको मिल गये हैं यह same application से यहाँ पर view all pros and cons पे click कर करते हैं देखते हैं कोई satisfying है तो हम उसे copy paste कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Microsoft 365 का pros मतलब positive point आपको दिख रहा है यहाँ पर access your document be able to edit और scroll down करते है yes तो यहाँ पर जो मुझे दिख रहा है pros and cons यह satisfying तो नहीं है बहुत ही छोटे-छोटे है यह जो कि है नहीं अब दूसरे website पर जाते हैं यहाँ पर एक और website जो कि मुझे दिख रहा है get app इस पर मैं click करती हो और यहाँ पर try करते हैं कि हमें कोई अच्छा सा pros and cons मिल जाए तो इस तरीके से स्क्रोल करते हैं and let's find pros and cons तो यह यह जो की section है pros and cons का है this is sort thing तो इस site जो की है pros है और इस site जो क ले लेते हैं ठीक है इसको properly आपको करना है सबसे पहले copy simple copy paste method में आपको बताओंगी कैसी use करना है अगर आपको बिंखुल भी लिखना नहीं आता है यह जो की review को pro से जो की मैंने copy कर लिया है उसके बाद आपको जाना है एक और application पे जिसका नाम है spin boat तो इस तरीके से आपक application पे आ जाएंगे तो जो अभी हमने prose copy किया है वो आके यहां पर आपको paste कर देना है ठीक है यह जो की थोड़ा सा छोटा लग रहा है तो मैं एक और prose ले लेती हूं यहीं से थोड़ा सा scroll down करते हैं और एक और prose में जैसे कि यह वाला भी prose ले लेते हैं तो थोड़ा सा review हमार बड़ा भी हो जाएगा at the same time वो proper लगेगा two sentence का तो यह भी हम यहां पर कर देते हैं paste ठीक है यह हो गया prose अब क्या करना है आपको यहां पर advance यहां पर दिख रहा है और basic spin दिख रहा है तो आपको basic spin पे click कर लेना है यहां पर इसे click करते ही आप देख सकते हैं कि यह जो की same content है इसका दूसरे alternative words में यहां पर आपको यह दोनों ही sentence दिख रहे हैं आप इसे कर सकते हैं copy और मैं आपको बता दू कि मैंने इसे directly copy paste क्यों नहीं किया क्योंकि यहां पर यह application यह चेक करता है कि आपने कहीं से copy या paste तो नहीं किया है तो यहां पर जो already यह word है यह सारे sentence है इ हम जाएंगे हमारे review पे और यहां पर जो हमारा pros है इस पर आकर इसे paste कर देंगे यह देखी यह paste हो चुका है यह paste हो चुका है अब यहां पर plagiarism का भी कोई issue नहीं आएगा कि यहां पर आपने कहीं copy paste किया है यह भी पता नहीं लगेगा इसी तरीके से आपको जो किए cons उसे भी copy paste कर लेना है तो देखी यहां पर यह जो pros हमने copy किया था उसी के आगे उसी के सामने आपको cons भी दिखेंगे उसे भी आपको कर लेना है पहले copy उसके बाद आपको चले जाना है spin board पे यहां पर मैं इसे pack कर लेती हूँ और यह जो cons है इसे भी हम यहां पर करेंगे paste और एक और sentence ले लेते हैं क्योंकि हम दो-दो sentence कर रहे हैं इसलिए इसे भी मैं कर लूँगी copy और यहां पर हम इसे करेंगे paste यहां पर करेंगे basic spin word जो की है change हो चुके है अब इसे करेंगे again copy और यहां पर जो हमारा यहां पर हम इसे करेंगे paste देखिए बहुत ही easy सा method है थोड़ा सा आपको मेहनत तो करना होगा क्योंकि आप जानते हूँ कि आप बहुत सारे tricks लगाकर इसे कर रहे हो और 10 डॉलर आपको easily ऐसा ही तो नहीं मिल जाएंगे इसलिए आपको थोड़ा सा मेहनत करके यह application पर जाकर इसे copy paste method यूज़ करना है और यह form को fill up करना है इसके बाद आ जाता है हमारा last question describe overall your experience यहां पर अपना experience आपको share करना है इस application को लेकर तो यह भी काफ़े simple है अगिन आपको google पर चले जाना है यहां पर जो ह इस पर click करने के बाद आपको overview मिल जाएगा तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह overview Microsoft 365 का है इसको आपको कर लेना है copy paste तो यह dots में हटा देती हूँ yes तो इस तरीकी का जो की हमारा हो गया है describe experience भी हो गया है पर यह optional है आप चाहो तो आप इसे skip भी कर सकते हो बट अगर आप चा तो कर सकते हो या फिर आप इसे skip कर सकते हो देखिए do you switch from another product तो देखिए अगर आप switch करना चाहो तो yes no यहाँ पर no कर देंगे do you integrate any other product with Microsoft competition तो इसे भी हम कर देंगे no then यहाँ पर आपको यहाँ पर click करना है I review submit कर देना है यहाँ पर आपको submit पे click कर देना है यहाँ पर एक आ उसके बाद हम करेंगे verify पे click और यहाँ पर देखिए your product review has been submitted so once आप review देंगे उसके बाद आपको यहाँ पर अपने dashboard पे आ जाना है dashboard पे आने की बाद यहाँ पर आपको चले जाना है my reviews पे इस पे आपको click कर लेना है यहाँ पर click करेंगे then आपको यहाँ पर show होगा कि आप review pending में तो यहाँ पर आप देखो pending हो गया है अभी तक accept नहीं किया गया है हमारे जो किया review को यह और जो की है time लेगा please allow up to 3 weeks जो की लिखा गया है तो within 3 weeks के under under आपको पता लग जाएगा कि आपका review जो की है वो select हुआ यह नहीं तो इस तरीके से आपको आपकी जितने भी reviews आ आपको collect करने है my rewards पे चले जाएए यहाँ पर see rewards पे आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद आपको काफी सारे gifts card मिल जाते है या फिर इस तरीके से आपको बहुत सारे अलग-अलग type की rewards मिलते हैं तो देखिए यहाँ पर अगर आपको gift card चाहिए तो देखिए gift card का option दिय गया है और इस यहीं पर आपको reviews guidelines भी दी गई है अगर आपको review reject हो जाता है तो guidelines के according आप देख सकते हैं कि क्या आपको problem अपने उसमें हुआ था जिस वचे से आपको जो की है review डिस select हुआ है मतब select नहीं हो पाया है तो यहाँ पर यह details आपको read करना है सारे जीजे once आपका review जो कि accept हो जाता है उसके बाद अपना पैसा यहां से withdraw कर सकते हैं reward ले सकते हैं यहाँ पर इसका option दिया गया है तो मैं part 2 भी आपके लिए जरूर से बनाऊंगी जहां पर मैं आपको proper जो कि है withdraw करके बताऊंगी कि आपको अपके पैसे आपकी gift cards कैसे withdraw करना है तो उसके लिए stay tuned रहे है और comment करके जरूर से बताईए अगर आपको कोई भी doubt रह जाए या फिर अगर आप part 2 देखना चाते हैं तो भी आप मुझे comment करके बता सकते हैं कि इस पर आप part 2 भी बना दीजिए तो इसी तरीके से आप यहां पर work कर सकते हैं बहुत ही simple and legit website है जहां पर आप दिन क देखना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करना बिल्कुर भी ना दिलें तो चलिए मैं आप से बलती हूं मेरे एक लिए वीडियो में तब तक लिए take care and bye bye